हेलो फ्रेंड वेल्कम पैक टू माई चैनल फ्लॉरिशिंग सम्रिद्धी कैसे है आप सभी लोग भूब आप सभी लोग ठीक होंगे स्वाज शेयर करने वाली हूं मैं मेशो की दिवाली स्पेशल दो सिल्क सारी का वीडियो सो यह सारी मैंने मीशो से ओडर की हैं अंडर 500 रुपीज थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल और पैटर्न में सिल्क की सारी है मुझे बहुत पसंद आई और स्पेशली दिवाली ये रे तो बहुत अच्छी है तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं सो फेंड्स मीशो अपसे जो मेरी पहली सारी है ये है बहुत ही खुबसूरत ब्लैक एंड सिल्वर कलर में सिल्क सारी है और इसे मैंने पर्चेस किया हुआ है ओनली 437 रुपीज में बहुत ही अच्छी और प्यारी सारी लग रही है तो अच्छा लगता है मुझे ब्लैक कलर तो वैसे भी सभी का फेवरेट होता है तो इसको ध्यान में रखते वे मैंने ये ब्लैक सारी को ओडर किया था ये बहुत ही सुन्दर कॉंट्रास्ट ब्लाउस के साथ दिंग हुई है तो ये है इसका ब्लाउस पीस ये रेड मरून टाइप में है कुछ और कपरा भी बहुत अच्छा है बहुत सॉफ्ट कपरा है अच्छी लेंध और विट का लाइनिंग लगाने के बाद ब्लाउस तयार होगा उसके बाद हमारी साडी स्टार्ट हो जाएगी तो ये हमारी साडी का पहला टक है तो ये पूरा प्लें दिया इस तरीके से उसके बाद इस साडी में इस तरीके के यहां पर अपर बॉर्डर है यह जो साडी का में दिखा रहे हैं यह थोड़ा सा सिल्वर जरी धागे का वर्क है वहती फाइन और बारीक है कहीं पर भी कुछ भी मिस्प्रिंटेड नहीं है यह पूरा इंब्रोइटरी है इस तरीके के बड़े-बड़े रोस फ्लार्स बने हुए है जिनमें पैटल्स भी बनी हुई है और लीफ भी है इस तरीके का पूरा डिजाइन है आप पास से देखेंगे तो जादा अच्छे से क्लियर होगा यह पूरा इंडोइटर है कुछ भी निकलने का डर नहीं है नी इस तरीके के इसमें पूरा घणा साड़ी के डिजाइन से डिफरेंट यह पल्लू दिया हुआ है तो मुझे इसाड़ी काफी पसंद आ रही है मैंने इसे स्टाइल किया हुआ था क्योंकि इसका ब्लाउस तो रेड है क्योंकि इसका ब्लाउस तो मैने उसके साथ इसे व्याए किया था काफी अच्छा लग रहा था आपके पाश जो भी सिम्पल जूलरी है और अगर आपके पास photon पेटन में रिस्ट वर्च है तो उसके साथ ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगी कि बाकी matching bangles लगा लेंगे तब तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगने वाली है और ये बहुत ही soft silk से बनी हुई है तो छूने में भी काफी soft सी लग रही है यहाँ पर हम देख रहे हैं साथी का जो blouse piece है फूशिया bright pink color है दिवाली में तो वैसे भी bright colors जो होते हैं इसमें काफी अच्छी लगते हैं फिर यह silver जरी यह golden जरी धागे का इस तरीके का बहुती fine embroidery का border दिया हुआ है बहुत अच्छा काम है साडियों में जो इस रेट में मिल पाना शौक्स पे तो काफी मुश्किल है फिर हमारी साडी यह start होती है तो यह इस तरीके से कुछ pastel green color की sky blue tinge के साथ है काफी अच्छा सा design इसके उपर बना हुआ है यह इस तरीके से देख सकते हैं उपर golden जरी धागे का बहुती clean border है और फिर यह इस तरीके का यहाँ पर design दिया हुआ है तो काफी अच्छी लग रही है यह साडी नीचे की तरफ अगर आप देखते हैं साडी में तो चौड़ा border आपको provide किया गया है और यह contrast border है देखिए यहाँ पर साडी के green color से इसका color थोड़ा सा different हो जा रहा है फिर ब्राइट फूशिया pink color के यह गोल-गोल से flowers बने हुए इनके अंदर lotus flower का कुछ look आ रहा है तो दिवाली के हिसाब से मुझे एकदम suitable लगी थी इसलिए मैंने साडी को order कर लिया अब हम साडी का पल्लू पार देख लेते हैं तो यह इस साडी का यहाँ पर हमें पल्लू दिया हुआ है यह भी bright fuchsia pink color में है तो काफी सुन्दर लग रही है साडी मुझे काफी पसंद आ तो जो प्राइस हमने पेकिया उसके साडी की quality, fabric, blouse piece सभी कुछ बहुत अच्छा है आखे बंद करके आप इस साडी को purchase कर सकते हैं बहुत सुन्दर साडी है सुप्रेंस पुझे जरूर बताईएगा आज की वीडियो और यह साडी आपको कैसी लगी कॉमेंट करके वीडियो अच्छी लगी हो तो सभी से request है वीडियो को एक like दीजेगा अपनी तरफ से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और ऐसे वीडियो के लिए मेरे चैनल प की लग कुष्वे लिगा बाइब